Hi guys, welcome to my channel educationphile. आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं B.Ed and teaching exam से रिलेटेड वीडियोज के लिए। प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियोज हैं और अगर आपको कोई वीडियो सर्च करना है तो आप यहां पे जाके सर्च कर सकते हैं और जाते जाते बेल आइकन दबाना ना भूलेगा। Hi guys, welcome to my channel educationphile. और आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे levels of teaching के बारे में और इसमें पहला लेवल है मेमोरी लेवल। ये पर्टिकुलर टॉपिक है b.ed के Learning and Teaching में, तो जल्दी से पढ़ते हैं क्या होते हैं levels of teaching और क्या होता है मेमोरी लेवल। ठीक है, तो बहुत सिंपल टॉपिक है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर सकते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करके जाना। तो ये जो कॉन्सेप्ट है levels of teaching का, ये दिया था बीगी या बीजी ने, आपको जैसे भी याद करना याद कर लेना। 1967 में इन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया था और इसमें इन्होंने क्या कहा कि teaching can be done from least thoughtful process या manner to most thoughtful manner. कि मतलब टीचिंग कहाँ से स्टार्ट हो सकती है? टीचिंग स्टार्ट हो सकती है जहाँ पे उतना थॉटफुल प्रोसेस ना यूज हो और उसको कहाँ तक ले जाया जा सकता है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा थॉट प्रोसेस यूज होते हैं। ठीक है, तो इसके लिए इन्होंने लेवल्स दिए थे। इन्होंने पहला लेवल दिया मेमोरी लेवल, जिसमें ये कहते हैं कि ये लीस्ट थॉटफुल प्रोसेस है जहाँ पे इतनी थॉट प्रोसेसेस यूज नहीं होती हैं। ठीक है, चलो then है अंडरस्टैंडिंग लेवल। तो इसको इन्होंने कहा कि थॉटफुल प्रोसेस है, ना ही कम ना ही बहुत ज़्यादा। थर्ड लेवल को नाम दिए इन्होंने रिफ्लेक्टिव लेवल और इसको कहा जहाँ पे सबसे ज़्यादा थॉट प्रोसेसेस यूज होती हैं टीचर के द्वारा भी और बच्चों के द्वारा भी। ठीक है, तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे केवल मेमोरी लेवल के बारे में और ये जो दो वीडियो रह के जाएंगे इनके बारे में पढ़ेंगे हम नेक्स्ट वीडियोज में। ठीक है, तो इसमें पढ़ते हैं मेमोरी लेवल के बारे में। तो मेमोरी लेवल या स्मृति स्तर, तो इसको नाम दिया गया है कि ये लीस्ट थॉटफुल प्रोसेस है। या इस लेवल में इन्होंने कहा कि कॉग्निटिव एबिलिटीज इतनी ज़्यादा यूज नहीं होती हैं। क्यों नहीं यूज होती हैं? क्योंकि इसमें टीचर बच्चों के सामने इंफॉर्मेशन प्रेजेंट करता है, उनके सामने प्रस्तुत करता है और इसमें जो लर्निंग होती है वो लर्निंग होती है रोट लर्निंग, या जिसमें इतनी ज़्यादा रीजनिंग यूज नहीं होती है या अंडरस्टैंडिंग एबिलिटीज यूज नहीं होती हैं। क्लियर है? इसमें लर्नर्स क्या करते हैं? इसमें लर्नर्स केवल फैक्चुअल नॉलेज को याद करते हैं जो भी प्रोवाइड की जाती है टीचर्स के द्वारा। इसका सिंपल एग्जांपल ये है कि छोटे लेवल पे जब बच्चों को ए बी सी डी सिखाई जाती है तो क्या है, बेसिकली वो मेमोरी लेवल के अंदर आता है। ठीक है, जब बच्चों को अल्फ़ाबेट्स आ जाते हैं, जब बच्चों को स्वर व्यंजन आ जाते हैं, तो टीचर फिर नेक्स्ट लेवल की तरफ मुड़ आगे बढ़ता है जिसको कहते हैं अंडरस्टैंडिंग लेवल। चलो, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि जो लर्नर हैं वो कंटेंट को रोट लर्निंग के द्वारा या रट्टा मार के या जैसे भी याद होता हो उसको याद कर लें और रिटेंशन इंक्रीज कर सकें और जब भी ज़रूरत हो उसको टाइम टू टाइम रिप्रेजेंट कर सकें। चलो, अब इस मेमोरी लेवल के पीछे कुछ साइकोलॉजिकल आइडियाज हैं या थ्योरी रिलेट करती हैं। तो पहला है हर्बर्सियन थ्योरी ऑफ अपरसेप्शन, जिसको कहते हैं हर्बर्सियनिज्म। इसमें क्या कहते हैं हर्बर्ट, हर्बर्ट एक जर्मन एजुकेटर थे जिन्होंने पांच स्टेप दिए थे या फाइव स्टेप दिए थे पेडागॉजिकल सिस्टम के लिए, ठीक है, कि कैसे कैसे हम बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तो इसमें इन्होंने कहा कि पहला लेवल क्या होता है, प्रिपरेशन होता है, मतलब बच्चे नई इन्फॉर्मेशन के लिए तैयार हो जाते हैं, ठीक है। देन होता है प्रेजेंटेशन, कि बच्चों के सामने किस तरह से कंटेंट को प्रस्तुत किया जाता है। देन बच्चों में होता है एसोसिएशन। एसोसिएशन कैसे होता है कि जो मैं अभी करंट में पढ़ रहा हूँ, मैं उस नॉलेज को प्रीवियस नॉलेज से कंपेयर करता हूँ और करता हूँ, ठीक है। इस स्टेप को कहते हैं एसोसिएशन, एसोसिएट करना। देन आता है जनरलाइजेशन या सामान्यकरण। ये एक ऐसी टेंडेंसी है जिसमें इंडिविजुअल रिस्पॉन्ड करता है सेम वे में अगर उसको सिमिलर स्टिमुलाई मिलता है या सिमिलर उद्दीपन मिलता है, ठीक है। मतलब जो बच्चे ने सीखी है तो उस पर्टिकुलर ज्ञान को वो सभी चीज़ों के साथ रिलेट करता है, या जब उसके सामने सेम सिचुएशन आती है तो वो सेम वे में रिस्पॉन्ड करेगा, ठीक है। ये है जनरलाइजेशन। देन है एप्लीकेशन। अब एप्लीकेशन क्या है, स्पेसिफिक हो सकती है, क्लियर है। मतलब वो टाइम के साथ सीख जाएगा कि पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन को कैसे स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज करना है। आई होप आपको समझ में आ रहा है। इसमें क्या है, बेसिकली चीज़ों को मेमोराइज करना सिखाया जा रहा है। पहले बच्चों को प्रिपेयर करना सिखाया, देन उनके सामने चीज़ें प्रेजेंट करी गई, देन बच्चे एसोसिएट करेंगे, देन उसको जनरलाइज करेंगे, देन उसको अप्लाई करेंगे, ठीक है। और ये क्या है, सभी मेमोरी लेवल को एनहेंस करेंगे, क्लियर है। चलो देन आता है थॉर्नडाइक का कनेक्शनिज्म। अब थॉर्नडाइक क्या कहते हैं, थॉर्नडाइक ने एक लॉ दिया था, एक सिद्धांत दिया था, लॉ ऑफ एक्सरसाइज। इसमें क्या होता है, लर्नर सेम वे में रिस्पॉन्स करते हैं अगर उन्हें सिमिलर स्टिमुलस दिया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से मेमोराइजेशन इंक्रीज होता है, ठीक है। तो मेमोराइजेशन के पीछे क्या है, थॉर्नडाइक का कनेक्शनिज्म भी है या ट्रायल एंड एरर थ्योरी है कि जब हम बार बार किसी चीज़ को करते रहेंगे तो वो हमारे माइंड में अपने आप याद रह जाएगी या हम उसको याद कर लेंगे, ठीक है। देन है थ्योरी ऑफ कंडीशनिंग। तो इन्होंने भी क्या कहा, पावलो ने क्लासिकल कंडीशनिंग में, तो इन्होंने भी क्या कहा कि सेम स्टिमुलस अगर प्रोवाइड होता है तो रिस्पॉन्स भी सेम ही आता है, ठीक है। और ये भी क्या है, मेमोराइजेशन को इंक्रीज करता है। चलो आई होप समझ में आ गया होगा। चलो अब है मेरिट्स या एडवांटेजेस क्या है मेमोरी लेवल के। तो मेमोरी लेवल क्या है, छोटे बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, या जो लोअर क्लास में जब बच्चे होते हैं, लोअर स्टैंडर्ड में जब बच्चे होते हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा है। मतलब जैसे अल्फ़ाबेट्स को याद करना, स्वर व्यंजन को याद करना, मतलब का खा गा ए आई, तो ये सभी क्या हैं, मेमोरी लेवल में ही होते हैं और बच्चों को इसलिए याद कराए जाते हैं क्योंकि बच्चों की इस टाइम कॉग्निटिव स्किल्स इतनी अच्छी नहीं होती है, ठीक है। तो ये बच्चों के लिए मेथड अच्छा है। इसमें क्या है, पर्टिकुलर फैक्ट और पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन ही प्रोवाइड की जाती है बच्चों को और उनसे कहा जाता है कि ये नहीं याद करो। ये ये मेथड तब भी अच्छा है जब हमें ज़रूरत होती है किसी भी चीज़ को याद करने की या जिसमें रोट लर्निंग जरूरी है। सपोज करो कोई पर्टिकुलर डेट है तो उसको हमें याद करना ही होगा। चलो फोर्थ पॉइंट है कि मेमोरी लेवल बेस तैयार करता है बाकी दोनों लेवल के लिए, ठीक है। सपोज आपको अगर कोई चीज़ याद है, आपको अल्फ़ाबेट्स याद हैं तो आपको वर्ड बनाने में आसानी होगी, और अगर आपको वर्ड बनाने में आसानी होगी तो रिफ्लेक्टिव जब लेवल आएगा तो आपको अपनी कॉग्निटिव स्किल्स को यूज करने में और ज़्यादा आसानी होगी, ठीक है। तो ये मेमोरी लेवल क्या करता है, बेस बनाता है बाकी दोनों लेवल्स के लिए। क्लियर है। चलो लास्ट पॉइंट है कि मेमोरी लेवल में हम इरिलीवेंट जितनी भी इंफॉर्मेशन है उनको लीव कर सकते हैं, ठीक है, और जो भी पर्टिकुलर डाटा है, पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन है, उसे ही याद कर सकते हैं। क्लियर है। तो ये हो गए एडवांटेजेस या बेनिफिट या मेरिट्स। देन है डीमेरिट। तो इसमें क्या है, ये रोट लर्निंग को एनकरेज करता है कि बच्चा समझने लगता है कि याद कर लो, समझने की इतनी क्या ज़रूरत है, ठीक है। तो रोट लर्निंग को एनकरेज करता है। इसमें जो लर्निंग होती है वो शॉर्ट लिव्ड होती है। अगर आप बार बार उसको रिवाइज नहीं करते हो तो जो याद किया हुआ होता है वो हम भूल सकते हैं, ठीक है। इसमें कॉग्निटिव स्किल्स उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती हैं, ठीक है। चलो इसमें बच्चों को स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन सिखाया जाता है। अगर टीचर ने कह दिया कि आपको कोई पर्टिकुलर चीज़ याद करनी है तो आपको करनी ही होगी, ठीक है। तो इसका जो अनुशासन है वो थोड़ा सख्त है, ठीक है, स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन है। चलो सेकंड लास्ट पॉइंट है कि इसमें हम पर्टिकुलर पाथ में ही बढ़ते हैं या सिस्टमेटिक वे में ही याद करते हैं चीज़ों को। ऐसा नहीं हो सकता कि अगर आपको ए बी सी डी आती है तो आप L M N O P पहले लिख दोगे, ऐसा नहीं होता। हमको जो भी कंटेंट है उसको एक पर्टिकुलर ऑर्डर में ही याद करना होता है। क्लियर है। तो इसमें पर्टिकुलर पाथ को फॉलो करना होता है। चलो लास्ट पॉइंट है इसमें कि जो टीचर है, अध्यापक है, वो सेंट्रल पोजीशन में है, वही हमें इंस्ट्रक्ट करता है कि क्या याद करना है और क्या याद नहीं करना है। क्लियर है। तो हमने मेमोरी लेवल को अच्छे से पढ़ लिया है। मिलते हैं नेक्स्ट लेवल्स के साथ, अंडरस्टैंडिंग लेवल और रिफ्लेक्टिव लेवल। I hope आपको वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.